हमले हुए हैं और इसमें 11 लोगों की मौत हो चुकी है नौ जून को रियासी के बाद 11 जून को कटवा डोडा में हमला किया गया और कटवा हमले में शामिल दो आतंकी मारे गए जिसमें से एक आतंकी के पास से एक लाख रुपे कैश भी बरामद हुआ सूत्रों के हावाले से एक खबर है कि जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले की पूरी प्लानिंग प्योके में बनाई गए थी और आतंकी हमले के बाद जून के के मंदिरों के सुरक्षा विवस्ता को बढ़ा दिया गया है ये रिपोर्ट देखिए बात पर घंडे में तीन जुखों पर पाकुस्तानी आतंकियों ने हमला किया रियासी, कठ हुआ और डोडा में आतंकियों ने नापाख हर्गत की है जिन्होंने जम्मू में खून बहाया है, उन्हें एक एकर जहनुप पहुँचाया जा रहा है रियासी में आतंकियों को घेर लिया गया है और किसी भी वक्त उनके खात्मे के खबर आ सकती है लेकिन पिछले तीन दिन में आतंकियों ने जिस तरह से जम्मू की तीन जगों पर दहशत गर्दी की है वो बड़ी साजिश की तरफ इशारा करती है क्योंकि खूफिया सूत्रों से लगातार खबरे आ रही है कि पियों के में पाकिस्तान ने आतंकी लॉंच पैट से भारत पर बड़े हमले की प्लैनिक की पाकिस्तान बॉर्डर से लगे हीरा नगर के सैदा सुखल काओं में दो आतंकीों ने घरों का दर्वाजा खटखटा कर पानी मंगा ग्रामीनों को शक्वा तो दर्वाजा बंद कर शोर मचाया लेकिन आतंकीों ने फाइरिंग की आतंकीों से निपटने के लिए डियाईजी और एसेसपी पहुँचे तो एक आतंकी ने उनकी गाड़ी पर फाइरिंग की और भागने की कोशिश की लेकिन दोनों आतंकीों को तलाश कर जहन्नम पहुँचा दिया गया कटवा में मारे गए आतंक्यों के पास से बरामत सामान की एक्स्टोजिव तस्वीर न्यूस एटिन इंडिया को मिली है इस तस्वीर में खाने पीने का पूरा सामान नजर आ रहा है आतंक्यों के पास दवाईयां, पेन किलर, ट्राइब फ्रूट्स, चने, चॉकलेट पार, हैंड सेट, एंटीना, एक लाख कैश, M4 कारवाई, AK-47 बरामत हुई मतलब साफ है कि आतंक्यों की लंबे समय तक यहां छिपे रहने और साजिश की प्लैनिंग के लिए आए थी दो आतंक्यों को मार्ग राया गया है और अभी सवर्च ऑप्रेशन इलाखे में चल रहा है यह नया इंट्रूट्रेटर गूप है जिसमें की इस लाखे में आया है और ज्यादा आतंक्यों की चिपे होने की समभावना हो आतंकी हमले में पांच जवान और एक स्पेशल कुलिस अविसर खायल पे हमले की जिम्मेदारी आतंक्वादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने ली है दोडा और रियासी में हमला करने वाले आतंक्यों की चप्पे चप्पे में तलाशी ली जा रही है वहीं कट हुआ आतंकी हमले में शहीर स्यार्पियफ जवान को देश ने शत्थांज ली थी इस बीच जम्मू के नौशेरा में कुछ संदिक्द देखे गए जिसके बाद गाम वालों ने सुरक्षा बलों को जानकारी थी इसके बाद इस्थानिय फुलस और सेना ने नौशेरा में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया घाटी में तीन दिन में तीन आतंकी हमले महस इत्फाक तो नहीं हो सकते लोग सबाद चुनाओ के दौरान चम्मू कश्मीर में बंपर वोटिंग ने आतंकियों की नीद उड़ा दी है उन्हें अपने वजूद और सपोर्ट बेस की चिंता होने लगी है अब जल्द ही विधान सबाद चुनाओ की बात चल रही है कुछी हफ्तों में अमर्नाथ व्यात्रा भी शुरू होने वाली है ऐसे में इन हमलों के जरिये आतंकी दहशत का माहौल बनाना चाहते हैं सांती का माहौल इलेक्शन से पहले बना हुआ था काफी दिनों से कोई घटना नहीं हो रही थी छोटी-पोटी घटनाओं के लावा जब इलेक्शन में बड़ चड़के लोगों ने हिस्सा लिया और वोट किया तो हमारे पड़ोसी देश की नीन्ध हराम हो गई और जो लोग जो ग्रुप सिर्फ इस बात का एजेंडा जलाते हैं कि भारत का विरोध कैसे किया जाए या भारत में असांती कैसे पैदा की जाए तो उन लोगों की सस्टीनेंस पे खत्रा ख़ड़ाए